तो दोस्तों मैं आपको बताते हूँ कि मैं ठाकुर जी की सुबह की सेवा कैसे करती हूँ तो दोस्तों ठाकुर जी को मादव कनईया बाल गोपार के रूप में भी जाना जाता है सुबह सबसे पहले मैं उनको उठाती हूँ मैं उन्हें ताली बजाके उठाती हूँ मादव बोल करके बोलती हूँ और उनको मैं बिस्तर में ही रहने देती हूँ उठाती नहीं हूँ तब तक मैं पूरा मंदिर का अपना साफ सपाई कर लेती हूँ दोस्तोń तो मैं सोचती हूं कि जैसे में हमारी बाच्ची फोते न 수도ί वी उनको उठाते रहते हैं जल्दी पीछत से नहीं हैं तिसलिए में मादप जी को भी नहीं उठाती हूं जल्दी इदर मैंनी रख़ दिया उनके लिए पानी गरम नहनी के लिए सर दिया है तो हमें धिहान रगना कि हम गरम पानी से उनको नहलाएंगे और मंदीर की बरतन में इसाप कर लिए हैं और इधर नमए ठाकुर्जी को उठा दिया है घाकुर्जी को यहाँ पर बिठा दिया यह उसकी वाद मैंनकर गरम पानी करके पिलाती हूं तो अब दोस्तों हर चीज मैं आपको कैमरे में नहीं बता सकती हूँ क्योंकि मैं सब कुछ अकेले ही करती हूँ तो जब भी मैं ठाकुर जी को नहलाती हूँ तो मैं उन्हें बिना दिये जलाई कभी नहीं नहलाती हूँ तो मैं दिये जलाती हूँ ताकि उनको ठंडी ना लगे बाकि आपकी जो भी सहदा होती है अगर सहद दही उनसे मैं उनको इश्णान करता कराती हूं अपनी शहदा के अनुशार और गरम पानी से ध्यान अखना कि सर्दे में ठाकुर्जी वह गरम पानी से नेलाना है अब मैं ने थे ठाकुर्जी को अच्छे से पोण दे आए ताकि उनको कोई पानी का दाग ना रहीं शंट्रे काले हुए यह थे अब देगे मेरे थाकुर जी तयार हो हो रहे हैं तैयार होते हों ऐसे लगते हैं जैसे मन्दमन मुश्कुरा रहे हैं चाप तु और विशंदर लगे तो मैं उन्हें व फूलों से शाज देती हूं ताकि वह और वी शंदर लगे और दोस्तों फूल में 2-3 दिन का एक खटा ही रख देती हूं कि विश्वर्य कुछ सब्सक्राइब मैं एक खटा रख देती हूं दो तीन दिन का उसके बाद मैं उनको भोग गरा लगाती हूं और उनकी आर्थी करती हूं दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर देना रादे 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 रादे